Good morning everyone. Financial management के तीन डिसीजन, वापस वहीं से शुरुआत करते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट के तीन decision, three decisions are financing, investing and dividend distribution. और अभी तक हमारे डिस्कशन में हम फाइनेंसिंग कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम इन्वेस्टिंग डिसीजन की शुरुआत करते हैं। इन्वेस्टिंग फंड्स अवेलेबल हैं, अब उन फंड्स को कहां इन्वेस्ट किया जाए, यानी हमें अपने इन्वेस्टमेंट पे पूरा एनालिसिस करना है कि हम अपने अवेलेबल फंड्स को किन प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करें, और यदि हमारे पास एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स अवेलेबल हैं तो उनमें से कौन सा बेटर इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी हमें अडॉप्ट करना चाहिए। And as we discussed in financing कि डेट्स रेज करना बुरा नहीं है, डेट से फंड रेज करना तब बुरा हो जाता है जब हमारा इन्वेस्टमेंट डिसीजन इंप्रॉपर होता है और मैनेजमेंट इंप्रॉपर होता है। इन्वेस्टमेंट डिसीजन में मेनली दो कैटेगरी बना सकते हैं हम, एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स और short term investments. Long term investments के लिए हम पढ़ेंगे capital budgeting and short term investments में हम पढ़ेंगे working capital management. Long term investments यानी long term projects, purchase of machine, manual से मशीन पे शिफ्ट होना, कोई नया यूनिट एस्टेब्लिश करना, कोई नया प्रोडक्शन फैसिलिटी डेवलप करना, ये सारे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजंस हैं। और इनके लिए हमारे पास जो टॉपिक है वो है कैपिटल बजटिंग। और short term decision, short term investment का मतलब हो गया कि day to day business operation को रन करने के लिए जो फंड्स हमारे नीडेड हैं उन्हें हम कैसे मैनेज करेंगे, that is working capital management. और आज से हम शुरू कर रहे हैं series of short term investment decision यानी working capital management. Working capital management में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो यूनिट बाय यूनिट यदि हम इसको समझें, उसके पूरे कंटेंट को कुछ यूनिट्स में डिवाइड कर दें तो WORKING CAPITAL MANAGEMENT यानी short term financing decisions, short term investment decisions, और यहाँ फर्स्ट यूनिट है हमारे पास WORKING CAPITAL MANAGEMENT यानी scope of WORKING CAPITAL। Second receivable management. WORKING CAPITAL के नीचे एरो बना के ये यूनिट बाय यूनिट लिख लें। इसके अंदर फर्स्ट इज असेसमेंट और scope of WORKING CAPITAL। WORKING CAPITAL MANAGEMENT के अंदर scope of WORKING CAPITAL, WORKING CAPITAL analysis, uh, assessment. Next is receivable management. Next is cash और treasury management. Then payable management, treasury, cash and treasury management, then payable management, and the last is financing of WORKING CAPITAL, payable management. Then हाँ, एक और रह गया बीच में, sorry, inventory management and financing of WORKING CAPITAL. इस तरह से ये सारी यूनिट्स में डिवाइड करके हम ये पूरा WORKING CAPITAL MANAGEMENT discuss करने वाले हैं, जिसमें स्टार्ट के तीन सेगमेंट, तीन unit important exam point of view से, और लास्ट के तीन में हम बात करें तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट बेसिकली फाइनेंस का चैप्टर नहीं है, ये एफएम का चैप्टर नहीं है, ये हमारी कॉस्ट अकाउंटिंग का चैप्टर, ईओक्यू, रीऑर्डर लेवल, वो पूरा इन्वेंट्री मैनेजमेंट वो वहाँ डिस्कस करना है। और लास्ट में payable management and financing of WORKING CAPITAL, ये पूरा थ्योरेटिकल कंसेप्ट है। तो मेनली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट फर्स्ट थ्री है स्कोप ऑफ WORKING CAPITAL यानी WORKING CAPITAL assessment, analysis, calculation, interpretation, forecasting, कुछ भी कह लें। Second receivable management and that is cash and treasury management. ये प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस पूरे WORKING CAPITAL MANAGEMENT के प्रैक्टिकल टॉपिक पे बात करें, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट की बात करें तो इसका वेटेज 15 मार्क्स तक जाता है। 15 मार्क्स तक का वेटेज है इस पूरे टॉपिक का, जिसमें एक शॉर्ट 5 मार्क्स का क्वेश्चन मिल सकता है, एक लॉन्ग 10 मार्क्स का क्वेश्चन मिल सकता है। बट एज हम नए पैटर्न पे हैं तो उतनी श्योरिटी से चीजें नहीं बोल पाएँगे, लेकिन फिर भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक और बहुत वास्ट टॉपिक है, बहुत ज्यादा फैला हुआ। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की बात करें तो बहुत सारी वैरायटीज है क्वेश्चन के अंदर, कुछ भी छोटे पॉइंट्स के साथ नए क्वेश्चंस बना दिए। तो प्रैक्टिकली बहुत ज्यादा काम करना है, रिवीजन करने में टाइम कम लगे उस पर भी काम करना है कि किस तरह से हम उन मेन क्वेश्चंस को सेलेक्ट करें जो सारे कॉन्सेप्ट्स को कवर करता हुआ चले। और हमारा इस टॉपिक पे थ्योरी बहुत सारा दिया हुआ है इस पूरे WORKING CAPITAL में, लेकिन अगेन थ्योरी पे उतना ज़्यादा हम बात नहीं करेंगे, कॉन्सेप्चुअल बात करते चलेंगे तो चीज़ें अंडरस्टैंड हो जाएंगी, तो थ्योरेटिकल आंसर्स वैसे भी देंगे। और एग्जाम ओरिएंटेड स्टडी पे जाते हैं तो हम थ्योरी पे उतना ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाएंगे कि बैठ के रटें और याद करें, क्योंकि एक क्वेश्चन आता है और वो भी चॉइस में, तो उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं। यस, एमसीक्यूज वाले पार्ट के लिए जरूर हमें उन सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं WORKING CAPITAL MANAGEMENT की चर्चा। और इसकी चर्चा में सबसे पहले WORKING CAPITAL word बहुत बार सुना है, और WORKING CAPITAL बचपन में हमने सुना भी होगा कि WORKING CAPITAL क्या होती है। WORKING CAPITAL day to day business operation को मेंटेन करने के लिए, मैनेज करने के लिए जो फंड्स नीडेड है उसे हम WORKING CAPITAL बोलते हैं। इन शॉर्ट, जब हम WORKING CAPITAL को बाइफ्रिकेट करते हैं या WORKING CAPITAL के टाइप्स की बात करते हैं तो वैल्यू बेसिस पे WORKING CAPITAL is of two type. One is gross WORKING CAPITAL, other is net WORKING CAPITAL. आप लोगों ने बचपन में एक ही WORKING CAPITAL सुनी होगी, एक ही समझी होगी, current assets minus current liability, but that is net WORKING CAPITAL. Gross WORKING CAPITAL का मतलब होता है करंट असेट्स। एक बिजनेस को स्मूथली रन करने के लिए, अपनी एक्टिविटीज को मैनेज करने के लिए we are in need of current assets. Current assets होंगे तो ही हम बिजनेस को प्रॉपरली मैनेज कर पाएंगे। करंट असेट्स का मतलब मेनली करंट असेट्स का मतलब इन्वेंट्री, डेटर्स या रिसीवेबल्स और लिक्विड कैश। ये तीन मेजर कंपोनेंट है हमारी करंट असेट्स के। अपार्ट फ्रॉम दैट और भी हम कह सकते हैं prepaid expenses, X X Y Z जो भी है, लेकिन मेनली तीन मेजर कंपोनेंट है हमारे करंट असेट्स के, इन्वेंट्री, डेटर्स एंड कैश। अब सवाल यह है कि क्या WORKING CAPITAL ज्यादा रखनी चाहिए या कम रखनी चाहिए? तो हमारे पास दो क्वेश्चन आते हैं। एक, ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट है प्रॉफिटेबिलिटी और दूसरा ऑब्जेक्ट है लिक्विडिटी। ये दो ऑब्जेक्ट के साथ ही हम सारा का सारा डिस्कशन वहां पे कंसंट्रेट करते हैं। हमारे दो मेन ऑब्जेक्ट है, एक है प्रॉफिटेबिलिटी और दूसरा है लिक्विडिटी। यदि मेरे पास WORKING CAPITAL बहुत सारी है या मेरी करंट असेट्स बहुत ज्यादा है और उसके कंपैरिजन में मेरी करंट लायबिलिटीज बहुत कम है, तो कौन सा ऑब्जेक्ट फुलफिल हो रहा है? मेरे पास करंट असेट, सुनते वक्त थोड़ा सा दिमाग को भी शांत रखो, सब सुनाई देगा, दोबारा सुनने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरे पास करंट असेट्स बहुत सारी है, बहुत अमाउंट ऑफ करंट असेट है और उसके कंपैरिजन में current liabilities are very limited और लिटिल। तो हम कौन सा ऑब्जेक्ट फुलफिल कर रहे हैं? लिक्विडिटी। हम लिक्विडिटी का ऑब्जेक्ट फुलफिल कर रहे हैं। हमारी करंट असेट्स कंपैरेटिवली हाई है, कभी भी शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज के रीपेमेंट में कोई भी इश्यूज अराइज नहीं होंगे, हम टाइमली अपनी करंट लायबिलिटीज का पेमेंट कर पाएंगे, यानी हमारी लिक्विडिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारी लिक्विडिटी पोजीशन बहुत स्ट्रांग है। बट जब लिक्विडिटी पोजीशन स्ट्रांग होती है तो other hand high current asset का मतलब डेटर्स बहुत ज्यादा, इन्वेंट्री बहुत ज्यादा, कैश भी सरप्लस पड़ा है। यार ये सारा पैसा जो यहां फंसा हुआ है, ब्लॉक्ड है, अटका हुआ है करंट असेट में, लिक्विडिटी एश्योरेंस तो दे रहा है, लेकिन आपका ये कैश कहीं ना कहीं से तो फाइनेंस होगा, कहीं से तो पैसा आया होगा, और जहां से भी आया होगा फ्री में तो आता नहीं है, वहां पे कोई कॉस्ट लग रही है, फाइनेंसिंग पढ़ के आए हैं, इंटरेस्ट दे रहे होंगे, डेट से आया होगा, तो कहीं से भी आया हो, कॉस्ट लग रही होगी। अब कॉस्ट पे करके फंड्स अरेंज किए और उन्हें आइडियल फॉर्म में अपने बिजनेस में हम होल्ड करके चल रहे हैं। इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स। यदि हमारी करंट असेट्स एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, ज्यादा है, लिक्विडिटी पोजीशन बहुत अच्छी है, तो अदर हैंड वो हमें नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट करती है हमारी प्रॉफिटेबिलिटी पे। तो प्रॉब्लम वही है, इस पूरे टॉपिक के डिस्कशन का पर्पस वही है, क्या हमें प्रॉफिटेबिलिटी और लिक्विडिटी के बीच का ट्रेड ऑफ चाहिए। ट्रेड ऑफ मतलब एक बैलेंस स्ट्रैटेजी चाहिए, कितना WORKING CAPITAL होना चाहिए, एक्सेसिव है तो कैसे मैनेज करें, कम है तो कैसे मैनेज करें, यानी ultimately are the focus of management is on trade off between profitability and liquidity, और यही पूरे WORKING CAPITAL MANAGEMENT का स्कोप बन जाता है। यहीं से हमारा सारा डिस्कशन इन्हीं दो पॉइंट पे जाता है कि दो ऑब्जेक्ट के साथ काम शुरू किया, profitability versus liquidity, ultimately profitability liquidity का ट्रेड ऑफ यानी एक बैलेंस strategy हमें बनानी है। Balanced amount, optimum amount of working capital होना चाहिए बिजनेस के अंदर। कम है प्रॉफिटेबिलिटी पे इंपैक्ट आएगा, ज्यादा है सॉरी ज्यादा है प्रॉफिटेबिलिटी पे इंपैक्ट आएगा, कम है लिक्विडिटी कंस्ट्रेंट्स आएँगे। यूँ समझें, sales depends on debtor and inventory, is it true? And if yes then how? Sales depends on debtors and inventory, is it true? If yes then how?
Debtors पे भी डिपेंड होता है क्रेडिट
Sales and EBIT depends on inventory and debtors, is it true? Then how? Anyone?
Credit पे अलाउ कर रहे हैं, क्रेडिट पॉलिसी है अपनी, तभी डेटर्स बन रहे हैं अपने, क्योंकि वो अभी अमाउंट पे नहीं करते।
आप ऑपोजिट डायरेक्शन में आंसर कर। मैंने बोला सेल्स डिपेंड ऑन डेटर्स। यस, यदि आप क्रेडिट में सेल करेंगे, मेरे ऐसे बहुत सारे कस्टमर है, मैं कैश सेल करता हूँ, मुझे डे वन पे फीस चाहिए तभी एडमिशन होगा।
इन्वेंट्री
मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स इसलिए नहीं ज्वाइन कर पाते कि यार डे वन पे फीस नहीं दे सकते। Then मुझे उन्हें क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी यदि मुझे अपनी सेल्स बढ़ानी है तो। तो सेल्स डेटर्स पे डिपेंड करती है। यदि आप क्रेडिट सेल्स अलाउ करोगे, क्रेडिट फैसिलिटी दोगे तो आपकी सेल्स बढ़ेगी, मतलब यदि डेटर्स बढ़ेंगे तो सेल्स बढ़ेगी। Sales depend on debtors. दूसरा इन्वेंट्री, यस कस्टमर आया तो गोडाउन खाली, वो लौट जाएगा और वापस नहीं आएगा। तो आपके पास यदि प्रॉपर स्टॉक होगा तो आप कस्टमर की डिमांड टाइमली सेटिस्फाई कर सकोगे। So sales depend on inventory, और जब सेल्स बढ़ेगी तो ऑब्वियसली ईबीआईटी बढ़ेगी। तो profitability depends on sales and sales depend on debtor and inventory. तो प्रॉफिटेबिलिटी डिपेंड ऑन लिक्विडिटी, और लिक्विडिटी डिपेंड कर रही है प्रॉफिटेबिलिटी पे। फंड्स होंगे तो इन्वेस्ट करके रखेंगे। तो यहाँ इन सारे पॉइंट्स को साथ में ज्वाइन करें तो सबसे पहले फंड्स की रिक्वायरमेंट और रिक्वायर्ड फंड्स की अवेलेबिलिटी। तो क्वेश्चन आता है कि आपको कितनी WORKING CAPITAL रखनी है, तो वहाँ हम सीधा सीधा यूं समझ सकते हैं sir again it depend on the perception, it depend on the nature. Aggressive लोग क्या करते हैं, बोले लिक्विडिटी संभाल लेंगे, काम प्रॉफिटेबिलिटी के लिए करो, यानी कम करंट असेट मेंटेन करके प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाओ। कंजर्वेटिव, सेफर साइड, यार हमारे ड्यूज डिफॉल्ट नहीं होनी चाहिए चाहे कुछ भी हो जाए। तो करंट लायबिलिटी के कंपैरिजन में multiple amount of current asset maintain करके चलो सेफर साइड पे, ताकि हमारे ड्यूज डिफॉल्ट नहीं हो, यानी हाई लिक्विडिटी मैनेज करके चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉफिटेबिलिटी कम होगा तो भी चलेगा। दोनों ही अपनी जगह एक्सट्रीम हो गए और मैं एक्सट्रीम पे जाते ही नहीं। और वैसे भी हम हिंदुस्तानी हैं, हम तो कभी भी एक्सट्रीम सिचुएशन के बारे में सोचते ही नहीं, हम तो बीच का रास्ता निकालते हैं। तो बीच का रास्ता moderate, proper amount of liquidity with proper amount of profitability. तो यहाँ पे WORKING CAPITAL कितनी होनी चाहिए उस पे तीन व्यू आ गए। और फिर इसी को आगे लेके चलूं तो WORKING CAPITAL कहाँ से आनी चाहिए, कहाँ से आनी चाहिए? Financing of WORKING CAPITAL, investing of WORKING CAPITAL मतलब कितना WORKING CAPITAL में इन्वेस्ट करना है। दूसरा हो गया financing of WORKING CAPITAL, WORKING CAPITAL का अमाउंट अरेंज कहाँ से होगा, क्योंकि फाइनेंस में हमारे पास दो तरह के सोर्सेज होते हैं, short term and long term. अब शॉर्ट टर्म सोर्सेज से फंड्स अरेंज करोगे, यार पर्पस तो शॉर्ट टर्म ही है WORKING CAPITAL, तो शॉर्ट टर्म सोर्सेज से यदि फंड्स अरेंज करोगे तो शॉर्ट टर्म सोर्सेस सस्ते होते हैं, इसलिए सस्ते होते हैं, लेकिन रिस्क ज्यादा होती है क्योंकि रीपेमेंट हमें जल्दी करना होता है। लॉन्ग टर्म सोर्सेस महँगे होते हैं, कॉस्टली होते हैं, equity, long term debt, rates ज्यादा होती है, लेकिन सेफ होते हैं क्योंकि उनको रीपेमेंट करने का टाइम ज्यादा मिलता है। अगेन वापस वही तीन तरह के लोग, एग्रेसिव सर शॉर्ट टर्म पे काम करेंगे, ज्यादा शॉर्ट टर्म पे काम करेंगे, कंजर्वेटिव ज्यादा लॉन्ग टर्म पे काम करेंगे, लेकिन फिर वही बीच में मॉडरेट, दोनों का एक प्रॉपर मिक्स बना के चले। वापस एक चीज और आ गई, एक प्रॉफिटेबिलिटी वर्सेस लिक्विडिटी, दूसरा इन्वेस्टिंग वर्सेस फाइनेंसिंग। इन्वेस्टमेंट कितना चाहिए, फाइनेंसिंग कहां से चाहिए, इन दोनों के बीच में भी हमें बनाना पड़ेगा trade off. Profitability and liquidity के बीच में भी बनाना पड़ेगा ट्रेड ऑफ, और उस पूरे ट्रेड ऑफ के लिए हमें कुछ पैरामीटर्स चाहिएंगे जहां से जाके हम इन चीजों को समझ पाए, हम इन चीजों को कंक्लूड कर पाए। तो यहां तक बात समझ में आया कि ओवरव्यू बनाया मैंने, अभी कुछ नोट नहीं किया, अब इन्हीं चीजों को लिखते हैं। WORKING CAPITAL MANAGEMENT के अंदर पहला पॉइंट हम वही हेडिंग डालते हैं, type of WORKING CAPITAL। Type of WORKING CAPITAL, भाई ये जवाब दे गया है, ले आओ। Type of WORKING CAPITAL, WORKING CAPITAL, type of WORKING CAPITAL, दो एरो निकालिएगा। टाइप ऑफ WORKING CAPITAL, दो एरो निकालिएगा। हर चीज को चार्ट की फॉर्म में लेके चलते हैं ना, ज्यादा याद रहेगा चीजें। टाइप ऑफ WORKING CAPITAL, दो एरो निकालिएगा। पहला वैल्यू बेसिस और दूसरा time basis. Based on value, based on time. Value basis में दो arrow, gross WORKING CAPITAL, net WORKING CAPITAL। मतलब यहां हम वैल्यू बेसिस की बात कर रहे हैं, मतलब कितनी, तो ग्रॉस यानी करंट असेट्स और नेट यानी current asset minus, thank you, current liability. Time basis, permanent, temporary. Permanent में कोर करंट असेट और टेम्पररी में सीजनल।
तो WORKING CAPITAL में हमने दो तरह की WORKING CAPITAL की बात की है। पहली value basis WORKING CAPITAL, value basis में ग्रॉस एंड नेट, ज्यादा डिटेल में जाने का जरूरत नहीं है। ग्रॉस का मतलब हो गया आपका सिर्फ करंट एसेट की बात कर रहे हो, और नेट WORKING CAPITAL का मतलब हो गया current assets minus current liability की बात कर रहे हो। टाइम बेसिस में दो तरह के WORKING CAPITAL हम बना के चलते हैं, एक परमानेंट WORKING CAPITAL और एक टेम्परेरी WORKING CAPITAL। ज्यादा डिटेल अभी नहीं लेता हूं क्योंकि ये पॉइंट हमारा डिस्कशन करने है, फाइनेंसिंग ऑफ WORKING CAPITAL में जाएंगे। फिर भी टेम्परेरी और परमानेंट। परमानेंट WORKING CAPITAL का मतलब, परमानेंट WORKING CAPITAL का मतलब WORKING CAPITAL बोलने को लिक्विड है, ये हम डिस्कशन शायद पहले कर चुके हैं, लेकिन WORKING CAPITAL एक्चुअली लिक्विड नहीं, शॉर्ट टर्म नहीं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। कि आप एक मिनिमम साइज ऑफ बिजनेस या प्रोडक्शन अज्यूम करके चल रहे हो कि यार मैं थाउजेंड यूनिट तो रेगुलरली बनाऊंगा और सप्लाई करूंगा बिकॉज इतना डिमांड मेरा इंश्योर है। In order to produce such thousand unit you need some amount of cash और WORKING CAPITAL। Raw material खरीद के डालेंगे, उसे प्रोसेस करेंगे, WIP, finish goods, sale, debtor, और डेटर से वापस आ जाएगा कैश। सर हो गया ना शॉर्ट टर्म, कैश वापस आ गया। अरे तो वापस थाउजेंड बनाना है ना, तो वही कैश वापस बिजनेस में, क्या वो निकाल के बाहर निकाल के ले जा सकते हो? नहीं, क्योंकि WORKING CAPITAL जो मिनिमम लेवल ऑफ प्रोडक्शन या एक रेगुलर लेवल ऑफ प्रोडक्शन को मेंटेन करने के लिए जो WORKING CAPITAL चाहिए वो ऑलवेज परमानेंटली बिजनेस में इन्वेस्टेड रहेगी, वो कभी भी रिलीज होके बाहर नहीं आएगी। That is known as permanent WORKING CAPITAL, the core WORKING CAPITAL. और फिर आता है हमारा टेम्परेरी WORKING CAPITAL, मतलब जब सीजनल बिजनेस है तो in case of season, in at the time of season हमें ज्यादा प्रोडक्शन करना पड़ेगा और उस ज्यादा प्रोडक्शन के लिए ज्यादा WORKING CAPITAL डालना रहेगा, और जैसे सीजन ओवर होगा that extra WORKING CAPITAL is not now needed, तो उसे हम सिर्फ कोर पे काम करने लग जाएंगे वापस, तो वो seasonal part of WORKING CAPITAL वापस बाहर आ जाएगा। तो वो जो सीजनल, अब सीजन का मतलब सिर्फ सीजन नहीं, कोई कोई फेस्टिवल सीजन आता है किसी के लिए, किसी के लिए एक्चुअल सीजन आता है, वेदर आता है, सबके अलग अलग, हाँ, स्टेशनरी वालों के लिए स्कूल ओपनिंग एक सीजन है, गारमेंट्स वालों के लिए गर्मियां सर्दियां ये सीजन है, वुलन्स बनाते हैं उनके लिए सर्दियां सीजन है, जहां ज्यादा डिमांड, रेगुलर डिमांड है। ऐसे ही आ, कुछ भी और भी जो स्वीट्स बनाते हैं उनके लिए फेस्टिवल सीजन है। तो हर एक लिए सीजनल, अब सीजन के टाइम पे एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करना है, एक्स्ट्रा WORKING CAPITAL चाहिए, सीजन ओवर वो एक्स्ट्रा WORKING CAPITAL बाहर, वापस काम करेंगे हम परमानेंट पे। तो वो जो सीजनल WORKING CAPITAL आपको चाहिए वो कहलाती है टेम्परेरी। इसको यूं एक चार्ट से दिखा सकते हो आप। ये मेरी परमानेंट WORKING CAPITAL। अरे ये परमानेंट है तो परमानेंटली ऊपर क्यों जा रही है? इनिशियली, इनिशियली थाउजेंड से प्रोडक्शन स्टार्ट कर रहे हैं ना, ईयर बाय ईयर क्या प्रोडक्शन लेवल उतना ही बना हुआ रहेगा? ग्रोथ तो आएगी बिजनेस में, ग्रोथ आएगी तो minimum level of production, minimum demand वो भी राइज करेगी, तो परमानेंट WORKING CAPITAL की रिक्वायरमेंट भी धीरे धीरे राइज करेगी। तो ये परमानेंट WORKING CAPITAL और इसके ऊपर ये सीजनल WORKING CAPITAL यानी टेम्परेरी, यहां चाहिए यहां रिलीज हो गई, फिर यहां चाहिए यहां रिलीज हो गई, इस तरह से ये टेम्परेरी और ये आपकी परमानेंट। ये टेम्परेरी WORKING CAPITAL और परमानेंट WORKING CAPITAL, ये हो गया आपका type of WORKING CAPITAL. Point is clear? Now scope of WORKING CAPITAL. चलो स्कोप पे आने से पहले एक बात और करते हैं। हमारी WORKING CAPITAL की जो नीड है वो नीड या रिक्वायरमेंट कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, या सारे ऑर्गेनाइजेशन को एक जैसा WORKING CAPITAL चाहिए? तो एक लिस्ट बना लेते हैं, factors affecting working capital requirement. और यहाँ पे आप लोग फैक्टर्स सोचिए और सोच के बताइए कि कैसे फैक्टर्स, कौन से फैक्टर्स हैं जो वर्किंग कैपिटल नीड को, वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट को अफेक्ट कर सकते हैं। Nature of business, the first point. Main main कुछ पॉइंट्स लेंगे, थियरी क्वेश्चन बनता है फैक्टर्स अफेक्टिंग वर्किंग कैपिटल, तो six to seven points are sufficient. Nature, perfect. What is nature? What is nature of working capital? Nature of business, sorry. Correct, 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 बहुत बढ़िया। पहला फैक्टर हो गया आपका नेचर ऑफ बिजनेस, यानी यहाँ हम लिख सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग वर्सेस ट्रेडिंग या service. And for sure manufacturing businesses के लिए वर्किंग कैपिटल नीड ज्यादा रहेगी, ट्रेडिंग के लिए कंपैरेटिवली कम रहेगी, और सर्विस सेक्टर में वर्किंग कैपिटल नीड बहुत कम रहेगी कंपैरेटिवली। तो आप किस नेचर ऑफ बिजनेस के साथ काम कर रहे हैं, वो नेचर ऑफ बिजनेस आपकी नीड और requirement of working capital decide करेगा। Fine. Point number two, scale of operation, जैसे साइज ऑफ बिजनेस भी बोल सकते हैं। Scale of operation, size of business, आप किस साइज पे, किस वॉल्यूम के साथ बिजनेस कर रहे हैं। High volume of business, high volume of demand, high volume of manufacturing required more working capital, और जिसका डिमांड या रिक्वायरमेंट कम है वहाँ पे less working capital. Business cycle, yes, again business cycle. Business cycle का मतलब बूम, रिसेशन, स्टैग्नेशन। यदि बिजनेस में आप रिसेशन में हैं तो डेफिनेटली प्रोडक्शन साइज कम हो जाएगा। तो ये scale of operation and business cycle एक दूसरे के साथ ही चल रहे हैं। स्केल ऑफ ऑपरेशन तभी हाई होगा जब आपका बिजनेस साइकिल बूम पे है, और बिजनेस साइकिल में आप रिसेशन पे हैं तो डिक्लाइन फेज में है तो वर्किंग कैपिटल नीड कम हो जाएगी।
Credit period.
Very good, बहुत बढ़िया। क्रेडिट पॉलिसी, Credit policy, credit policy, credit policy में दोनों क्रेडिट पॉलिसी की बात कर सकते हो आप। Credit policy that you allow to your customer, कितने दिन का उधार देते हो, रिसीवेबल, आपके रिसीवेबल्स और रिसीवेबल्स मैनेजमेंट strategy, कि आप अपने रिसीवेबल्स को कैसे मैनेज कर रहे हो, कितने दिन का क्रेडिट फैसिलिटी दे रहे हो, और जो क्रेडिट फैसिलिटी जो टाइम आपने दिया उस टाइम में क्या प्रॉपरली अपने डेटर्स का कलेक्शन निकाल पा रहे हो। लिबरल क्रेडिट पॉलिसी मतलब ज्यादा क्रेडिट फैसिलिटी, ज्यादा WORKING CAPITAL की नीड, और उसने hard credit policy, strict credit policy, less WORKING CAPITAL। और same credit policy adopted by the supplier, यानी हमें जो क्रेडिट मिलता है वो क्रेडिट कितने टाइम का मिलता है। यदि हमें क्रेडिट कम टाइम के लिए मिल रहा है तो हमें ज्यादा WORKING CAPITAL चाहिए, और हमारी क्रेडिट ज्यादा टाइम के लिए मिल रहा है तो हमारी WORKING CAPITAL नीड कम हो जाएगी। बिल्कुल क्रेडिट पॉलिसी हम इसे बोल सकते हैं operating cycle period.
Conversion period.
Operating cycle period, operating cycle period का मतलब हो गया जब हम रॉ मटेरियल को प्रोडक्शन में डालते हैं और वो प्रोसेस होके फिनिश गुड्स में कन्वर्ट होके बिक जाता है, उस प्रोसेस में कितना टाइम लगता है। यदि हमारा ये, ये इसे साइकिल बोलते हैं, ये ऑपरेशनल साइकिल है हमारा। हमारा ऑपरेशनल साइकिल कुछ इस तरह से है, पूरा प्रैक्टिकल डिस्कशन है इस पे, क्वेश्चन के चांसेस भी रहते हैं। हमारा ऑपरेशन साइकिल कैसे चलता है? Raw material converted in WIP, conversion in finish goods, conversion in debtors, ये साइकिल चलता है कि once you need cash for purchasing raw material, वो ब्लॉक हो गया, कन्वर्जन में और कैश डालते गए, ब्लॉक होता गया, ब्लॉक होता गया, माल बिक गया, तब तक ब्लॉक था, डेटर से कलेक्शन आया, पैसा वापस बाहर आ गया, फिर नेक्स्ट साइकिल रन करने लग जाएगा। इस साइकिल को रन करने में जितना ज्यादा टाइम लगेगा, आपकी WORKING CAPITAL उतने ही ज्यादा टाइम के लिए ब्लॉक रहेगी। आप नेक्स्ट ऑपरेटिंग साइकिल स्टार्ट नहीं कर सकते। तो ये ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड जितना बड़ा होगा, WORKING CAPITAL नीड कंपेरेटिवली उतनी ही ज्यादा हो जाएगी। नहीं, देखिए एफिशिएंसी और साइकिल पीरियड में डिफरेंस है। एफिशिएंसी का मतलब ये हो गया कि आप इसे प्रॉपरली रन नहीं कर रहे हो। मैं यहां बात कर रहा हूं एक ऑप्टिमम ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड की, कि कितना टाइम लगता है। तो it's a process, it will take this much time, you can't reduce it.
कुछ भी करके आप इसे रिड्यूस नहीं कर सकते। ये वो एक ऑप्टिमम टाइम, टाइम है जो एक पर्टिकुलर बिजनेस में एक साइकिल को रन करने में लगेगा। एक बार आपने CA CS परस्यू करना का डिसीजन लिया, once you enter in it, it will take four hours, uh, four years. अब किसी को 5 साल भी लगे, किसी को 6 साल भी लगे, लेकिन 4 से कम तो नहीं कर सकते। तो ये 4 साल क्या हो गया, ये एक साइकिल है, will, it will take 4 years to complete. तो कोई भी काम करने जाते हैं तो उसका एक ऑप्टिमम टाइम होता है, वो टाइम तो उससे तो रिड्यूस नहीं हो सकता। हाँ, किसी का टाइम ये ज्यादा होता है, किसी का ये टाइम कम होता है। तो यदि आपका ऑपरेटिंग साइकिल छोटा है तो आपकी WORKING CAPITAL NEED कंपेरेटिवली उतनी ही कम हो जाएगी। और यदि आपका ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड बहुत बड़ा लंबा है, 40 दिन, 50 दिन, 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना लग जाता है, तो आपका WORKING CAPITAL NEED उतना ही ज्यादा होगा। अब एक, अ, ऑटोमोबाइल कंपनी में, car manufacturing company, obviously they ta-, uh, they require more time to complete their production process. और वहीं हम क्लोथ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की बात करें तो उनका ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड बहुत कम है, तो वो उस पर डिपेंड करता है। और कोई फैक्टर,
टेक्नोलॉजी भी तो
टेक्नोलॉजी एक फैक्टर हो सकता है, कह सकते हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी को यहीं पे ले आते हैं। आपकी टेक्नोलॉजी क्या हेल्प कर रही है, आपका टेक्नोलॉजी आपका ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड डिसाइड कर रही है। If you will use technology, if you can use technology, then your operating cycle period will be reduced. तो वो फैक्टर हम ले चुके हैं। कुछ नाम तो बहुत सिंपल है। इन्वेंट्री मैनेजमेंट, आप अपनी इन्वेंट्री कैसे मैनेज कर रहे हो, आपका इन्वेंट्री टर्नओवर कितना है, कम इन्वेंट्री ज्यादा सेल, हाई इन्वेंट्री टर्नओवर यानी लो इन्वेंट्री पे काम कर रहे हो और लो इन्वेंट्री पे काम करके सेल ज्यादा कर पा रहे हो, WORKING CAPITAL NEED कम हो गई। और ऐसे ही कैश मैनेजमेंट, हाँ cash management, what is cash management? आप लिक्विड कैश कितना बिजनेस में मैनेज करके चलते हो। लिक्विड कैश कम भी नहीं होना चाहिए, लिक्विड कैश ज्यादा भी नहीं होना चाहिए। कम हुआ तो, तो अपॉर्चुनिटीज मिस होंगी, ज्यादा हुआ तो आइडियल रहेगा। तो वो एक प्रॉपर कैश मैनेजमेंट, आपको लिक्विड कैश की कितनी ज्यादा जरूरत पड़ती है। जैसे फाइनेंस इंडस्ट्री, बैंकिंग इंडस्ट्री, वहाँ उनका कैश लिक्विडिटी बहुत हाई रहता है, क्योंकि any time any number of customer can come to take the cash, तो उनको लिक्विड कैश मेंटेन करके चलना पड़ता है। तो डिपेंड्स कि आपकी कैश मैनेजमेंट कैसी है, आपकी कैश की रिक्वायरमेंट कैसी है।
High cash requirement, high working capital, proper cash management, low need of working, less need of working capital. तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो WORKING CAPITAL को डिसाइड करने में हेल्प करते हैं। एक और फैक्टर याद आ गया, ले लीजिए, डिविडेंड पॉलिसी। डिविडेंड पॉलिसी कैसे वर्क करता है? इफ यदि आपका हाई डिविडेंड पे आउट है तो आपको उस डिविडेंड पे आउट के लिए हाई कैश की जरूरत पड़ेगी, और कैश की जरूरत पड़ेगी इसका मतलब WORKING CAPITAL की जरूरत पड़ेगी। तो ज्यादा डिविडेंड देना का यदि कंपनी का, अ, मोटिव है, कंपनी का प्रोसेस है, डिविडेंड पॉलिसी उन्होंने बहुत, अ, इस तरह की डिसाइड की है कि वो ज़्यादा डिविडेंड देते हैं तो उन्हें ज़्यादा कैश की ज़रूरत पड़ती। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं। अ, कैसे बेटा, यदि माइंड में आया तो डिस्कस कर लेते हैं कैसे।
कंपटीशन ज़्यादा है तो अपन को प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा चाहिए। इस
That is in not in your hand, that is not in your hand कि कंपटीशन ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी चाहिए, कंपटीशन ज़्यादा है तो ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी मिल ही नहीं सकती। कंपटीशन ज़्यादा में ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी कैसे निकाल सकते हो, कैसे कर लोगे कंपटीशन ज़्यादा है तो?
सेल्स अपन को ज़्यादा।
समझाओ, कॉन्टेक्स्ट ही नहीं बनता। मेरा मोनोपोली बिजनेस है, मेरा मोनोपोली बिजनेस है, कस्टमर लाइन में लग के प्रोडक्ट खरीदता है, पहले पैसा रख, तीन दिन बाद ले जाना। आईफोन लाइन लगती है लॉन्चिंग के दिन, पहले पैसा जमा करवाते हैं, वहाँ WORKING CAPITAL नीड बहुत कम है, मुझे माल बना के रखना ही नहीं है, मुझे इन्वेंट्री मेंटेन ही नहीं करनी है, लाइन लग जाएगी, लिस्ट बन जाएगी, कितनी डिमांड है तब बनाऊँगा तब दूँगा, और पैसा भी एडवांस में लूँगा, क्रेडिट क्या, कौन सा क्रेडिट, एडवांस देके जा। एजुकेशन इंडस्ट्री में कुछ जगह स्कूल्स में एडमिशन लेने जाते हो ना, सुबह चार बजे लाइन लगा के कि मेरा फॉर्म जमा हो जाए, मेरा फॉर्म जमा हो जाए, ऐसा होता था। नहीं, एडमिशन इसी स्कूल में चाहिए, फीस जो बोलोगे, क्या है वहाँ पे, कंपटीशन ही नहीं है।
और जहाँ कंपटीशन होता है ना, वहाँ प्रॉफिटेबिलिटी को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, वरना सर्वाइवल खत्म हो जाएगा। जब प्राइस वॉर शुरू हुई थी जियो और एयरटेल के अंदर, एयरटेल दे रहा था, याद होगा यदि आज से पांच छह साल पहले सौ एमबी डेटा को पूरे महीने चलाते थे और उसके भी दो सौ रुपए देते थे, तीन सौ रुपए देते थे सौ एमबी डेटा के। आज वही एयरटेल रोज का डेढ़ जीबी डेटा दे रहा है तीन सौ रुपए में। कहां से लाया? क्या सस्ता हो गया क्या माल उसका एकदम से? क्या उसके एम्प्लॉय आधे रह गए क्या जो उसका काम चल रहा है? कॉस्ट कट हो गई क्या? पहले मोनोपोली थी, अपनी दम पे बेचता, अपने अपने नाम पे जैसा बेचना चाहूंगा बेचता था। जियो ने आके उसकी मोनोपोली खत्म कर दी, कंपटीशन में लाके खड़ा कर दिया, आजा बेटा नीचे, जिंदा रहना है तो रेट गिरानी पड़ेगी। सर्विस उस दिन भी बेटर थी उसकी, सर्विस आज भी बेटर है उसकी, लेकिन उसके कस्टमर तोड़ डाले पूरे के पूरे जियो ने। जब उसने रेट तोड़ी और जियो के बराबर रेट लाके खड़ी कर दी, कस्टमर वापस आ गए। चीजों को बहुत तरीके से फाइनेंस समझना, रियल लाइफ पे जाके समझो, एप्लीकेबिलिटी समझो, एग्जाम्पल्स देखो अपने सराउंडिंग, तो चीजें, ये थियोरेटिकल क्वेश्चंस के आंसर करना बहुत आसान है एफएम के। पॉइंट पता पिक हो जाए, उसके बाद अंदर क्या लिखना है लिख दो ना यार, अंदर तो कुछ भी रेलेवेंट ही लिखोगे, और इतना रेलेवेंट तो लिख ही सकते हो जब दिमाग उस तरफ से सोचना शुरू कर देगा। It's not like that other theoretical subjects, point to point चाहिए, वर्ड टू वर्ड चाहिए, विल का विल चाहिए, मस्ट का मे भी नहीं होना चाहिए, कैन का कैन चाहिए। That's you all will face और you are facing in law. That is the requirement of that subject यार, क्योंकि वहां से इंटरप्रिटेशन चेंज हो जाती है चीजों की। यहां समझाना है और कोई भी चीज रिजिड नहीं है। एनवायरमेंटल डायनेमिक एनवायरमेंट में वो सब इंटरप्रिटेशंस अकॉर्डिंगली चेंज हो रहे हैं। कोई चीज एक जगह परमानेंटली एप्लीकेबल है तो दूसरी जगह नहीं है, इसीलिए तो थ्योरी प्रूव करने के लिए अजम्पशन डालते हैं वो, जहां हम रियलिस्टिक लेके ही नहीं जा रहे हैं चीजों को, हम हवा में ही बात कर रहे हैं, हम पेपर पे ही बात कर रहे हैं। और जब रियलिस्टिक वर्ल्ड में आते हैं, रियल वर्ल्ड में आते हैं, तो पता चलता है कुछ भी हो रहा है।
तो यहां पे क्लियर है। तो यहां पे हमने ये सारे पॉइंट्स लिए। ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड इसके अंदर आप डाल सकते हो, आपका टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, ऑपरेटिंग एफिशिएंसी, ये सब कुछ इस पॉइंट के अंदर कवर हो गए। अब ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड मैंने बोल दिया, इसको एक्सप्लेन करने के लिए दो लाइन और ऐड कर दो ना। If you will use technology our operating cycle period will be shorter, required less working capital. If our operational efficiency is better, our operating cycle period will be shorter. तो ये पॉइंट्स इस तरह से अटैच करके आप आंसर कर सकते हैं। They need points. वो जानना चाहते हैं आपको उस चीज के बारे में ज्ञान है या नहीं। Now scope of working capital. नहीं, कैपिटल मार्केट कैसे अफेक्ट करेगा?
शेयर्स की प्राइस बढ़ रही है अपनी।
आपके शेयर की प्राइस बढ़ने या घटने से कंपनी को पैसा नहीं मिलता। कहां से, कहां इन्वेस्ट करेगा कंपनी? नहीं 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 नहीं, नहीं, वो भी गलत बोल रहे, वो पॉइंट भी गलत बोल रहे, करेक्शन चाहिए। People will invest more in that company. हाँ ठीक है, want to invest more in that company in form of shares ना, शेयर्स की बात कर रहे हो ना। हाँ, यदि इन्वेस्टर कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट करना चाहता है तो क्या कंपनी के पास जाके बोलेगा शेयर्स ला दो? कहां से लेगा? सेकेंडरी मार्केट से। और सेकेंडरी मार्केट से शेयर लेगा तो पैसा किसकी जेब में जाएगा? पैसा हाथ चेंज करेगा। Money will change the hands only, shares will change the ownership only. आज तेरे नाम पे और कल उसके नाम पे। कंपनी क्या करेगी? अपना रजिस्टर बनाते वक्त, शेयर होल्डर रजिस्टर बनाते वक्त नाम बदल देगी। तो लिक्विडिटी की जब बात करते हैं तो कैपिटल मार्केट, कैपिटल, ये सब वहां पे नहीं अफेक्ट करता किसी चीज को। स्कोप बिल्कुल करेक्ट, ये चाहिए ऐसा डिस्कशन, आने डाउट्स नहीं रहने। कहीं भी कोई भी पॉइंट आ रहा है, आएगा तो चार शायद नई बातें और बता पाऊंगा क्या यार इस चीज को और क्लियर करें, ताकि वो हमारा माइंड बिल्कुल उन चीजों पे क्लियरिटी से सोच पाए कि हाँ ये इसी डायरेक्शन में जाएगी चीजें। बढ़िया है। Scope, scope of working capital. Scope में हमने दो बात की, Profitability versus liquidity, investing versus financing. Investing versus financing क्या बात समझ में आती है? एक हो गया इन्वेस्टिंग और एक हो गया फाइनेंसिंग। वर्सेस, वर्सेस क्यों बोल रहा हूं उसकी बात अभी एक्सप्लेन करूंगा। Investing, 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 investing में बताया मैंने। इन्वेस्टिंग मतलब कहां,
From where to मतलब
कितना, ये तो हो गई फिक्स्ड असेट और ये हो गई आपकी करंट असेट। फिक्स्ड असेट तो फिक्स्ड है, वो तो उतनी लगानी ही पड़ेगी, उसमें आपकी चॉइस नहीं है और उसका ये चैप्टर भी नहीं है और उस पर हमारा डिस्कशन भी नहीं है। हमारा डिस्कशन ये है कि करंट असेट कितनी रखी जाए। हाई यानी फोकस किस पे है? लिक्विडिटी पे। लो फोकस किस पे है? प्रॉफिटेबिलिटी पे। और हमें क्या चाहिए? मॉडरेट यानी ट्रेड ऑफ। तो यहां पे कौन आ रहा है? यहां पे कौन आ रहा है? कंजर्वेटिव। यहां पे आ रहा है एग्रेसिव और यहां पे आ रहा है मॉडरेट। तो इन्वेस्टिंग ऑफ WORKING CAPITAL की जब हम बात करते हैं तो उसमें भी तीन हमारे पास लोगों के नेचर हो गए। नेचर के बेसिस पे हमारी WORKING CAPITAL के इन्वेस्टेड अमाउंट की आइडेंटिफिकेशन होती है। यदि आप कंजर्वेटिव हो, you will play with, you will focus on liquidity more than profitability. और यदि आप एग्रेसिव हो, आप प्रॉफिटेबिलिटी पे काम करोगे, लिक्विडिटी पे कम, तो आप करंट असेट कम रखोगे, aggressive current, conservative current asset ज्यादा रखेगा और मॉडरेट चाहिए यानी ट्रेड ऑफ। अब ये ट्रेड ऑफ किसके बीच में बना? प्रॉफिटेबिलिटी एंड, मतलब यहां पे जब हम स्कोप की बात कर रहे हैं, डिस्कशन दो जगह से उठा रहा हूं, इन्वेस्टिंग वर्सेस फाइनेंसिंग, और दोनों में ही, दोनों ही तरह के डिसीजंस के लिए, दोनों ही कॉन्सेप्ट के लिए हमारे पास दो तीन तरह के लोग हैं, कंजर्वेटिव, एग्रेसिव और मॉडरेट। और अल्टीमेटली तो इन्वेस्टिंग में तीन स्ट्रेटजीज हो गई हमारे पास। High volume of current asset conservative, low volume of current asset aggressive, moderate current asset, optimum current asset moderate. Financing, finance कहां से अरेंज करेंगे? Short term and long term, दो ही सोर्सेज है हमारे पास। High volume of long term conservative, high volume of short term aggressive, और ऑप्टिमम फाइनेंसिंग मॉडरेट। तो उसमें भी वही तीन, और वो तीन कैसे? जब हम WORKING CAPITAL का फाइनेंस लेने जा रहे हैं, कितना चाहिए वो मालूम कर लिया, कहां से लेना है इसका कैसे डिसाइड करें, तो वही एक लेके चले। तो कंजर्वेटिव क्या बोलता है? ज्यादा ज्यादा लॉन्ग टर्म, रिस्क कम, लॉन्ग टर्म ज्यादा। अब लॉन्ग टर्म ज्यादा कैसे स्ट्रेटेजी बना सकते हैं? ये WORKING CAPITAL पॉलिसी भी बन गई आपकी फाइनेंसिंग। हमारे पास दो तरह की WORKING CAPITAL है जो हमें चाहिए, एक परमानेंट और एक टेम्परेरी। तो कंजर्वेटिव बोलता है भाई परमानेंट WORKING CAPITAL में तो सोचना ही नहीं है, लॉन्ग टर्म से ही लाएंगे। जब आप बोल रहे हो परमानेंटली बिजनेस में रहेगी तो रिस्क कहां लेना। और टेम्परेरी, टेम्परेरी में भी लॉन्ग टर्म घुसेड़ेंगे थोड़ी सी, ताकि और रिस्क फ्री रहे कि शॉर्ट टेम्परेरी WORKING CAPITAL में भी लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग डालेंगे, क्या पता बाहर आए ना आए, और उतनी ना आए जितनी हम रीपे करना चाहें। फिर आ गए हमारे एग्रेसिव, बोले टेम्परेरी चांस ही नहीं है, सिर्फ शॉर्ट टर्म। मालूम है ना दो महीने के लिए चाहिए, दो महीने में निकालेंगे और रीपे कर देंगे, शॉर्ट टर्म से लाएँगे सर। और परमानेंट लॉन्ग टर्म उसमें थोड़ा शॉर्ट टर्म उसमें भी डाल देंगे। यार परमानेंट WORKING CAPITAL चाहिए तो सोचो, यदि मैं एक करोड़ रुपया WORKING CAPITAL का परमानेंटली बिजनेस में डाल के रखता हूँ, साइकिल पूरा होने के बाद क्या कुछ प्रॉफिट नहीं आएगा? आएगा ना। तो वन करोड़ विल जनरेट 1.2, वो पॉइंट टू जो बाहर आएगा ना, उससे मैं शॉर्ट टर्म पे करता चलूँगा, उतना रिस्क तो लूँगा। तो ये एग्रेसिवली काम करता है, शॉर्ट टर्म ज्यादा रख रहा है। थर्ड आ गया मॉडरेट, मतलब होशियारी नहीं, कोई होशियारी नहीं, परमानेंट लॉन्ग टर्म से टेम्परेरी शॉर्ट टर्म से, ना अपने को रिस्क लेने का शौक है और ना ही ज्यादा सेफ खेलने का जरूरत। तो मैचिंग अप्रोच बोलते हैं इसको, मैचिंग, मैच करो सोर्स को रिक्वायरमेंट से, रिक्वायरमेंट लॉन्ग टर्म की सोर्स भी long term, requirement short term की सोर्स भी शॉर्ट टर्म। एक और थ्योरी क्वेश्चन रेडी हो गया आपके पास, जैसे प्रैक्टिकल में आगे कन्वर्ट करेंगे चल के, क्या कि फाइनेंसिंग में policy of WORKING CAPITAL policy, financing policy बन गई। तीन तरह की financing policy, aggressive, permanent long term plus short term, temporary पूरा शॉर्ट टर्म, कंजर्वेटिव परमानेंट पूरी लॉन्ग टर्म और temporary long term plus short term, और मॉडरेट यानी matching source matched with requirement. लेकिन ये जो बीच में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि यार कंजर्वेटिव की बात समझ में आती है, एग्रेसिव की बात समझ में आती है, मॉडरेट समझ में नहीं आता। तो मॉडरेट समझने के लिए आपको क्या चाहिए? मॉडरेट समझने के लिए आपको चाहिए एक क्राइटेरिया, और जिसे बोलते हैं प्रॉफिटेबिलिटी वर्सेस लिक्विडिटी।
ये जो मॉडरेट है, ये दोनों जगह ऐसे नहीं रख सकता, लॉन्ग टर्म फिर शॉर्ट टर्म।
मतलब सॉरी,
आपने बोला कि इसको रिक्वायरमेंट है तो परमानेंट बेसिस पे तो ऐसे नहीं कर सकते कि दोनों साइड जब परमानेंट वर्किंग
हम्म। ना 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 ना, मतलब नहीं है ना, पर्पज नहीं है।
दोनों में
परमानेंट WORKING CAPITAL के रिक्वायरमेंट यदि उसने शॉर्ट टर्म डाल दिया तो प्रॉफिटेबिलिटी को कॉम्प्रोमाइज कर दिया ना, हाँ सॉरी, लिक्विडिटी को कॉम्प्रोमाइज कर दिया ना। मकान खरीदने के लिए पड़ोसी से पचास हजार रुपए ले लिए, दस दिन बाद सर पे खड़ा हो जाएगा, मकान तो बना ही नहीं। परमानेंट इन्वेस्टमेंट के लिए लॉन्ग टर्म से लाओ, मैच होगा, तभी मैच होगा। प्रॉफिटेबिलिटी वर्सेस लिक्विडिटी। प्रॉफिटेबिलिटी कैसे कैसे जज करते हैं भाई? थियोरेटिकली तो बात कर ली, बट करनी तो डेटा पे बात है ना, करनी तो कैलकुलेशन पे ना। तो प्रॉफिटेबिलिटी वर्सेस लिक्विडिटी हमें चाहिए कुछ एनालिसिस, और वो एनालिसिस आएगा कहां से? सबसे पहले आरओआई, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, ये बताएगा आपकी प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है। जितना पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट किया है उस पे कितना रिटर्न आ रहा है, जिसे आरओई या आरओसीई भी बोलते हैं, return on capital employed, EBIT upon capital employed. ये पहला criteria through which we will जज the profitability, we will analyse the profitability. हम्म, दूसरा ROTA, return on total assets, return on total assets. तो इधर से आपने डिनोमिनेटर में क्या लिया है, किस पे रिटर्न निकाल रहे हो? टोटल असेट्स पे। टोटल असेट्स पे कौन सा return? EBIT, EBIT divided by total asset, return on capital employed, जिसने करंट लायबिलिटी को बाहर कर दिया। कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होती है? Total assets minus current liability, long term funds,
plus equity
long term funds, total asset minus current liability plus equity नहीं, इधर हो गया share holder fund, long term debt, current liability, इधर हो गया non current assets, current assets, total asset, total liability.
equity plus
इस टोटल असेट में से ये वाला बाहर कर दो, ये बचा share holder fund plus long term debt.
पढ़ेंगे, पढ़ेंगे, बहुत डिटेल में जाके पढ़ेंगे इनको और चर्चा करेंगे रेशो वाले चैप्टर में। है पूरा, है पूरा रेशो का चैप्टर है, वहाँ इनको और पोस्टमार्टम करेंगे, बट उस पोस्टमार्टम की प्लानिंग यहीं पे हो रही है। ऑपरेशन टेबल पे ले जाने से पहले की प्रिपरेशन है। नहला धुला के अच्छे कपड़े पहना के वो यहीं पे समझ लेते हैं, उसके बाद वहाँ जाके चीर फाड़ कर लें। चलो, और कोई प्रॉफिटेबिलिटी क्राइटेरिया है सर? रिटर्न ऑन इक्विटी, ये भी प्रॉफिटेबिलिटी जज करेगा। जब हम शेयर होल्डर के रिटर्न की बात कर रहे हैं, हम इक्विटी के रिटर्न की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऊपर क्या लेंगे? EBT, EAT, earning after tax divided by share holder fund या इक्विटी, मतलब share capital plus reserve, share capital plus reserve, जिसमें शेयर होल्डर फंड, जिसमें इक्विटी हो या preference, share capital plus reserve, वो हो गया आपका शेयर होल्डर फंड इक्विटी। ये तीन हमारे पास मेनली प्रॉफिटेबिलिटी असेसमेंट का क्राइटेरिया बन गया। इनके थ्रू, इन तीन के थ्रू हम प्रॉफिटेबिलिटी जज करेंगे। इन तीन के थ्रू मेनली हम प्रॉफिटेबिलिटी जज करेंगे। लिक्विडिटी, सबसे पहले working capital, current asset minus current liability. कितनी लिक्विडिटी है, कितनी नेट WORKING CAPITAL होल्ड कर रहे हो। Current ratio, current asset upon current liability, how much current asset we are holding in comparison to current liability, कितना times, 2 times, 3 times, 1 time only. Higher the ratio, higher the liquidity.
Equity ratio.
Quick ratio, quick asset ratio है, क्विक रेशो है, liquid ratio, current asset minus inventory divided by current liability.
तीन तरह के इन्वेस्टमेंट और फाइनेंसिंग स्ट्रेटजीज। इन्वेस्टिंग स्ट्रेटजीज में भी हमारे पास तीन तरह के लोग हो गए, कम, ज्यादा, मॉडरेट, एग्रेसिव, कंजर्वेटिव, मैचिंग। और फाइनेंसिंग में भी हमारे पास तीन तरह के लोग हो गए, एग्रेसिव, कंजर्वेटिव, मैचिंग। और इनके डिसीजंस टोटली डिपेंड करते हैं प्रॉफिटेबिलिटी वर्सेस लिक्विडिटी के एस्पेक्ट पे, that can be analysed using such ratios. मतलब अल्टीमेटली यदि मुझे WORKING CAPITAL FINANCING या WORKING CAPITAL INVESTING STRATEGY के जजमेंट के लिए बोला जाएगा तो मुझमें इन्हीं के, मुझसे इन्हीं के बेसिस पे कंपैरिजन मांगा जाएगा। ये तीन इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज हैं सर WORKING CAPITAL की, बताइए कौन सी बेटर है, क्या निकालें सच रेशियोज। अब इसमें समसेज की ऑपरेटिंग रेशियो भी निकाल दें, नेट प्रॉफिट रेशियो भी निकाल लें, जीपी रेशियो भी निकाल लें, अल्टीमेटली प्रॉफिटेबिलिटी की बात हो रही है। और मेनली जब हम इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं तो हमारा प्रॉफिटेबिलिटी मेनली कहां पे जाके फोकस करता है, इन्वेस्टमेंट की बात करें, return on total asset, return on capital employed या रिटर्न ऑन इक्विटी। इन्वेस्टमेंट तो यहीं से आया है ना, यही तो किया हुआ है, उसी का रिटर्न देखेंगे। सो सेल्स पे कितना जीपी या एनपी आ रहा है, that is not relevant for this particular decision. यहां तक कुछ पूछना चाहते हैं, कोई बात करना चाहते हैं, यहां तक ओके है, क्लियर है बात? एक बार फटाफट से वापस रिवाइज करके आ जाए <coughs> अभी तक जो बातें हमने की। WORKING CAPITAL short term investing decision और WORKING CAPITAL MANAGEMENT में पहला हमने discuss type of WORKING CAPITAL, value basis, time basis. Time basis में आपके पास परमानेंट और टेम्परेरी, परमानेंट और टेम्परेरी का रिलेशन हमने यहां समझ लिया। Permanent that will remain in business throughout the period, temporary seasonal. Then factor affecting WORKING CAPITAL requirement, तो factors are nature, scale, business operation, credit policy, operating period, investment, inventory management, cash management, dividend policy etcetera. Then mainly हम आए थे स्कोप ऑफ WORKING CAPITAL पे। स्कोप, स्कोप में मेन बात स्ट्रैटेजी की, स्ट्रैटेजी में investing strategy and financing strategy, and all such strategies that are available depend on profitability versus liquidity.
दोनों में तीन तीन तरह का स्ट्रेटेजी कुछ चार्ट्स के थ्रू हमने यहाँ समझा है, ये डायग्राम्स बना के चलेंगे तो कंफर्टेबल रहेंगे। यहां तक सब नोटेड है। एक एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एक एग्जांपल देखते हैं इस फाइनेंसिंग स्ट्रैटेजी पे कि कैसे हम फाइनेंस डिसाइड कर रहे हैं, how much current asset we should maintain, investment कैसे डिजाइन कर रहे हैं। चलिए, let say our sales is of 1 lakh unit at the rate of rupees 20, total 20 lakh. EBIT is 2 lakh and our fixed asset is 5 lakh. Fixed asset तो फिक्स ही है, उसका तो डिसीजन लेना ही नहीं है हमें। Current asset requirement, <clears throat> possible current asset. अब करंट असेट में तीन स्ट्रैटेजी है कंपनी के पास, 5 लाख रखे, 4 लाख रखे या 3 लाख रखे। फिक्स असेट लेवल तो कांस्टेंट है और करंट असेट में हमारे पास तीन अलग-अलग लेवल हैं। हमें एनालाइज करके बताना है कौन सी पॉलिसी पे क्या जाना चाहेंगे, कौन सी पॉलिसी पे जाना चाहेंगे। Current asset is 5 lakh, 4 lakh और 3 लाख। 5 लाख मतलब कंजर्वेटिव, 3 लाख मतलब एग्रेसिव, 4 लाख मतलब मॉडरेट। सॉरी, अब एनालाइज कैसे करेंगे? वही profitability, return on total assets पे चलते। चलिए आइए स्टेटमेंट बना लेते हैं। कंजर्वेटिव, मॉडरेट, एग्रेसिव। सबसे पहले सेल्स, सेल्स की तो जरूरत ही नहीं है, सेल्स सेम है सब में। ईबीआईटी से स्टार्ट करते हैं। ईबीआईटी कंजर्वेटिव में EBIT, in all EBIT will be 2 lakh.
Current assets and fixed assets. Conservative कितनी करंट असेट रख रहा है और फिक्स असेट भी 5, 4 lakh and 5 lakh, 3 lakh and 5 lakh. Total assets 10, 9, 8. Return on total asset, EBIT divided by total asset, 20%, 22.22%, 25%. और लिक्विडिटी के लिए क्या रेशो यूज करें? करंट रेशो तो ले नहीं सकते, तो यहाँ करंट असेट बाय टोटल फिक्स असेट का रेशो ले लें, और कोई ऑप्शन नहीं है। करंट असेट और फिक्स असेट का क्या प्रपोर्शन है, फिक्स ज्यादा है या करंट ज्यादा? यहाँ तो 1 का रेशो है, यहाँ 0.8 का है और यहाँ 0.6 का। चलो कंक्लूड करो। मैं आपको करंट लाइबिलिटी प्रोवाइड कर दूंगा, मान लो ये फिक्स असेट्स है, उतनी ही मेरी करंट लाइबिलिटी भी है, यूं समझ लीजिए। Profitability versus liquidity. In conservative approach, in conservative approach liquidity is high but the profitability is low. In aggressive approach we will get high return on total asset but the liquidity is compromised. वहां लिक्विडिटी कम है। एंड मॉडरेट वो दे रहा है इन दोनों के बीच का trade off. Comparatively moderate liquidity and moderate profitability. ये कोई करने लायक चीज नहीं है, पता है, हम डिस्कस करके आए हैं, लेकिन इंपैक्ट चेक कर रहे हैं। ये प्रॉफिटेबिलिटी चेक करनी है तो रिटर्न कैलकुलेट करो, लिक्विडिटी चेक करनी है करंट रेशियो चेक करो और फिर कंपैरिजन करके अपना डिसीजन दो। आप एग्रेसिव पॉलिसी पे जा रहे हो, प्रॉफिटेबिलिटी डेफिनेटली हाई रहेगी, लेकिन लिक्विडिटी क्राइसिस आ सकते हैं। आप कंजर्वेटिव पे जा रहे हो, आप लिक्विडिटी कंफर्टेबल हो, लिक्विडिटी में कंफर्टेबल हो, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो।
और वहीं आपको यदि एक मॉडरेट बीच का रास्ता चाहिए, गो विद मॉडरेट पॉलिसी, जहां पे लिक्विडिटी थोड़ा सा इनहांस होती है और प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ा सा सेक्रीफाइस होती है। बोलिए क्या ख्याल है? हाँ, मॉडरेट ऑब्वियसली डिपेंड ना, अगेन यू आर एग्रेसिव और चूजिंग एग्रेसिव अप्रोच तो ये स्थिति रहेगी, कंजर्वेटिव जाओगे तो वो स्थिति रहेगी। आपको सजेशन नहीं देना है, सजेशन दे नहीं सकते, मतलब कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो। एग्जैक्टली तो आप यहां पे ये नहीं बोल सकते कि it is better, no you can't say. आप एनालिस, एनालिसिस दे सकते हो, ऐसा हुआ तो ऐसा होगा। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट सेगमेंट था scope of working capital management. यहां से अब हम मेन इंपॉर्टेंट पार्ट पे मूव करेंगे, estimation of working capital need. कितनी वर्किंग कैपिटल चाहिए, फोरकास्टिंग या estimation of working capital. Estimation of working capital जो कि इस चैप्टर का सबसे बड़ा पार्ट है, जहां से सबसे ज्यादा जहां से सबसे ज्यादा स्कोप है 10 मार्क्स तक के क्वेश्चन के आने का। 10 मार्क्स स्कोप नहीं है, आना ही है, मान ही लो आना ही है। टोटल 15 मार्क्स बोल रहा हूं, 10 मार्क्स यहां से और 5 मार्क्स इसके रेसिडुअल पार्ट से, यानी रिसीवेबल या कैश मैनेजमेंट से, और 10 मार्क्स इस एस्टिमेशन वाले पार्ट से। पूरा चांसेस रहता है। एस्टिमेशन ऑफ वर्किंग कैपिटल, यानी हमें वर्किंग कैपिटल कितनी चाहिए उसका हम असेसमेंट करने जा रहे हैं, उसकी हम कैलकुलेट करने, कैलकुलेशन करने जा रहे हैं, और उसकी कैलकुलेशन हम दो डिफरेंट कॉन्सेप्ट पे जाके करेंगे, एक ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड मेथड और एक फोरकास्टिंग।
एक जहाँ हम पूरी WORKING CAPITAL का अमाउंट एक सिंगल फॉर्म में कैलकुलेट करके लाएंगे, जहाँ एक जहाँ हम WORKING CAPITAL की कैलकुलेशन कंपोनेंट वाइज बाइफर्केट करके करें। WORKING CAPITAL के कंपोनेंट्स क्या हैं? WORKING CAPITAL के कंपोनेंट्स क्या हैं? क्या क्या है? Raw material, inventory, debtor, cash, ये तीन मेन, जिसमें इन्वेंट्री का मतलब हो गया inventory of raw material, inventory of WIP, inventory of finish goods, plus debtor minus current liability, ये आपकी WORKING CAPITAL है। तो मैं इन पांच कंपोनेंट में डिवाइड करके WORKING CAPITAL कैलकुलेट कर लेता हूं। पहला जो मेथड है ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड मेथड। इस मेथड को समझना, हमले हमले सब मेथड बात करेंगे, मेथड समझना क्या कह रहा है। पूरे साल में आपको कितनी WORKING CAPITAL चाहिए? सर पूरे साल में जितना भी बिजनेस ऑपरेशन हम रन करेंगे, जितना भी हम प्रोडक्शन करके सेल करेंगे, हमें उतनी WORKING CAPITAL चाहिए। यदि मैं आपको बोलता हूं कि पूरे साल की WORKING CAPITAL यानी ऑपरेशनल कॉस्ट 12 सीआर है, पूरे साल की ऑपरेशनल कॉस्ट 12 सीआर है, तो कितनी WORKING CAPITAL चाहिए? 12 सीआर सर। पूरे साल का business operation cost, working cost या कॉस्ट ऑफ सेल्स या total cost of the production, कुछ भी नाम ले रहा हूं, मेरा पूरा operating expenses of the year is 12 CR, तो 12 सीआर की WORKING CAPITAL चाहिए? यस और नो? उससे ज्यादा चाहिएगी। ओके, नाउ मिला पॉइंट डिस्कशन के लिए। उससे कम चाहिएगी, क्यों?
प्रॉफिट भी आएगा।
अरे नहीं,
साइकिल रिपीट करेंगे ना सर।
हाँ सर पहले ये बताओ कि ये जो 12 सीआर की ऑपरेशनल एक्सपेंसेस हैं ये पूरे साल के हैं, इस पूरे साल में कितने साइकिल चलाए?
कितनी ऑपरेटिंग पूरे साल
क्या पूरे साल का एक ही साइकिल था?
बोले नहीं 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 सर, हमारा ऑपरेटिंग साइकिल सर टू मंथ का है ना, हमारा ऑपरेटिंग साइकिल टू मंथ का मतलब once we start the production it overs in two month with the collection from the debtors. जब हम प्रोडक्शन शुरू करते हैं तो रॉ मटेरियल डब्ल्यूआईपी में कन्वर्जन, फिनिश गुड्स बनके गोडाउन में पहुँचना, सेल होना और डेटर से पैसा निकलने तक दो महीने लगते हैं। दो महीने में काम खत्म, फिर तो फिर वापस प्रोडक्शन शुरू कर देते हैं। इट्स अ कंटिन्यूअस प्रोसेस ना, but it takes two month to complete one cycle. Okay, इसका मतलब आप एक साल में सिक्स साइकिल चला देते हो, छह बार, छह बार घूमते हो ऐसे, कहाँ से कहाँ? रॉ मटेरियल से, डब्ल्यूआईपी से, फिनिश गुड्स से, डेटर से वापस कलेक्शन। ऐसे हम एक साल में छह बार घूम लेते हैं। और जो छह साइकिल जो हमने चलाए, उन पूरे छह साइकिल की ऑपरेटिंग कॉस्ट ट्वेल्व सीआर है। ऑपरेशनल एक्सपेंसेस तो पूरे साल के निकल के आएँगे, लेकिन पूरे साल के ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस का मतलब नहीं है कि उतनी ही WORKING CAPITAL चाहिए। पूरे साल की ऑपरेटिंग कॉस्ट जो आई है मेरी, वो ऑपरेटिंग कॉस्ट पूरे साल के प्रोडक्शन की आई है, और पूरे साल का जो प्रोडक्शन है वो एक साथ किया है नहीं, साइकिल्स में किया। कितने सा-, एक, एक साइकिल को कितना टाइम लग जाता है? तो दो महीने। एक साल में कितना साइकिल चलाते हो? छह बार साइकिल घूम जाता है। तो मतलब छह बार साइकिल घूमने की कॉस्ट बारह करोड़ आती है, मतलब एक साइकिल चलाने की कितनी कॉस्ट आती है? दो करोड़।
सीजन भी तो है।
नहीं, मैं मान के चल रहा हूँ कि मेरे सारे साइकिल सेम साइज के हैं और कोई सीजनल रिक्वायरमेंट नहीं, और कहीं भी मेरे प्रोडक्शन लेवल में चेंज नहीं आएगा, और जो प्रॉफिट आएगा उसे मैं बाहर निकाल दूँगा।
सर तो
तो मैं बोलने ना दूँ ना, अगली लाइन बोलूँगा अगला क्वेश्चन आ जाएगा, अगली लाइन बोलूँगा अगला, अरे मेरी बात पूरी कर देता हूँ मैं, अब बोलो। हर बार मैं दस हजार यूनिट बनाता हूँ, बना के बेच देता हूँ, फिर दस हजार बनाता हूँ, फिर बना के बेच देता हूँ, बेचने पे जो प्रॉफिट आता है उसे निकाल के अलग रख देता हूँ अभी। और मेरा कोई सीजन नहीं है, मैं पूरे साल एक ही सीजन में चलता हूँ। बात समझ में आई? पूरे साल प्रोडक्शन कंप्लीट करने का बारह करोड़ रुपए का कॉस्ट आता है, जिसमें छह साइकिल चलते हैं। एक साइकिल की कॉस्ट कितनी आ रही है? दो करोड़। दो करोड़ रुपए लेके आओ, साइकिल चलाओ, साइकिल खत्म हुआ, दो करोड़ वापस हाथ में आया, उसी दो करोड़ से वापस साइकिल में घुसो, फिर साइकिल चलाओ, हर बार थोड़ा एक्स्ट्रा भी आएगा, उसे बाहर निकाल देंगे।
जिससे शायद प्रोडक्शन लेवल बढ़ाना चाहे तो बढ़ा भी सकते हैं, जिससे कोई लिक्विडिटी प्रॉब्लम है तो उसे सॉल्व भी कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट मुझे एक साइकिल को चलाने के कितना पैसा चाहिए? टू करोड़। और उसी टू करोड़ से मेरा पूरा साल चल जाएगा। हाँ, क्योंकि टू करोड़ से एक साइकिल चलेगा तो उसी टू करोड़ से पूरा साल चलेगा, क्योंकि चाहे साइकिल एक हो या दस, वही रोटेट रिपीट रिपीट रिसाइकिल होते रहेंगे। ये हो गई मेरी WORKING CAPITAL रिक्वायरमेंट। आ गई WORKING CAPITAL रिक्वायरमेंट। दो करोड़ रुपए चाहिए सर WORKING CAPITAL के लिए। है कोई गड़बड़ इसमें? हाँ नहीं, सस्पिशियस मत हो, मतलब ऐसा मत, मेरे फेस के एक्सप्रेशन से हाँ यार कुछ तो है,
रॉ मटेरियल की कॉस्ट और ये सब भी सेम ही रहेगी।
कुछ तो है। हाँ, subject to all other factor remain constant. लो चलो डिस्क्लेमर डाल देता हूँ। रॉ मटेरियल कॉस्ट भी चेंज नहीं होगी, सेलिंग प्राइस भी चेंज नहीं होगी, डेटर भी टाइमली पेमेंट कर देंगे, जितना टाइम उन्हें दिया है वो भी होशियारी नहीं करेंगे। तो आप बोलो चलेगा? कोई डाउट है इस WORKING CAPITAL कैलकुलेशन में? है नहीं, ऐसे तो कोई डाउट नहीं है, लेकिन सर अब इसकी कैलकुलेशन के लिए आपको दो चीजें चाहिए। क्या सर? एक तो पूरे साल में कितनी ऑपरेटिंग कॉस्ट आई और कितने साइकिल चले। कितने साइकिल चले वो तो पता चल जाएगा। ये बता दो एक साइकिल का पीरियड कितना है, मेरा ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड कितना है। ये दो बातें बता दो सर, बस हम निकाल देंगे WORKING CAPITAL पक्का। दो चीजें मिल जाएंगी, निकाल दोगे WORKING CAPITAL? हाँ आ जाओ, इन दो की कैलकुलेशन के लिए चलें, ढूंढ के लाएं दो कहां से आएंगे। तो सबसे पहले WORKING CAPITAL रिक्वायर्ड कैसे आई? WORKING CAPITAL रिक्वायर्ड कैसे आई? Operating cost of the year divided by number of cycle से आ गई हमारी WORKING CAPITAL।
एक बोला कि अ, दो महीने की थी वो तो ट्वेल्व मंथ्स में डिवाइड हो गई। मान लो फाइव मंथ्स की वो अपनी ऑपरेटिंग, तो जो लेफ्ट ओवर टू मंथ्स
वैसे ही निकाल, डेज में कन्वर्ट कर देंगे, वीक्स में कन्वर्ट कर देंगे, जहां जाके कंफर्टेबल होंगे वहां कर देंगे। और प्लस एक चीज और, यहां जो हम कैलकुलेशन कर रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि वो इतनी रिजिड हो कि वो फ्रैक्शन में नहीं आ सकती। कॉन्सेप्ट है ना, हम जितनी भी बात कर रहे हैं सारा ऑन पेपर बात कर रहे हैं। तो WORKING CAPITAL रिक्वायर्ड आपकी आ गई operating cost divided by number of cycle. इसमें कोई डाउट है? कहा एक को फॉर्मूला याद करना है, समझ में आ गई ना बात? बारह करोड़ को दो करोड़ से छह साइकिल से डिवाइड करना। तो ये नंबर ऑफ साइकिल कहां से आए सर फिर हमारे पास? एक साइकिल में एक साल में कितने साइकिल यहां से आया सर हमारा एक नंबर ऑफ साइकिल, ये भी क्लियर है। यदि आपका ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड डेज में है तो ऊपर 365 या 360, मंथ में है तो 12 और वीक में है तो 52। यहां से आ जाएगा सर हमारा नंबर ऑफ साइकिल। अच्छा, तो ये ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड कहां से आएगा? ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड कहां से आएगा सर? ये ऑब्जर्वेशन से आएगा, क्योंकि हमारे इस साइकिल में कहां गया हमारा साइकिल? अच्छा, मैंने साइकिल मिटा दिया। हमारा साइकिल ऐसे चलता है सर, पहले पैसा जाता है रॉ मटेरियल खरीदने में, और वो रॉ मटेरियल कुछ टाइम तक स्टोर रूम में स्टोर रहता है। कितने दिन रॉ मटेरियल स्टोरेज पीरियड ढूंढेंगे, ठीक, रॉ मटेरियल खरीदने के बाद कितने दिन तक रॉ मटेरियल स्टोर रूम में पड़ा रहता है। दूसरा सर, फिर उस रॉ मटेरियल को जब प्रोडक्शन में डालते हैं तो उसको प्रोडक्शन में प्रोसेसिंग टाइम कितना लगता है, डब्ल्यूआईपी कन्वर्जन पीरियड, कि उसका कन्वर्जन पीरियड कितना है। फिर जब वो फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो जाता है तो वो गोडाउन वेयरहाउस में पहुंच जाता है, बिकने से पहले वहां पड़ा रहता है। तो हम देखेंगे उसको फिनिश गुड्स का स्टोरेज पीरियड कितना है, ऑन एन एवरेज कितने दिन फिनिश गुड्स बना रहता है गोडाउन में। फिर सर वहां से वो बिक जाता है, सेल हो जाता है, और मैं अज्यूम कर रहा हूं कि सारा क्रेडिट में सेल होता है, तो डेटर से पैसा निकालने में कितना टाइम लगता है, डेटर्स का कलेक्शन पीरियड। जब इन चारों स्टेजेस के, इस साइकिल के चारों स्टेजेस के पीरियड पता चल जाएं, तो इन चारों पीरियड को मैं यदि ऐड कर दूं तो मेरे साइकिल का पीरियड बन गया। How much time it take to complete the cycle, how much time it take to complete the cycle. Sir इस साइकिल के चार कंपोनेंट हैं, चारों में लगने वाला समय पता कर लो और ऐड कर लो। रॉ मटेरियल, कन्वर्जन, बिकने का पहले गोडाउन का स्टोरेज, बिकने के बाद डेटर से आने वाला कलेक्शन, इन सबका टाइम पीरियड कैलकुलेट कर लो। यही टाइम पीरियड में साइकिल कंप्लीट हो रहा है, तो इसी टाइम पीरियड के लिए WORKING CAPITAL चाहिए। रुको, ये जो रॉ मटेरियल खरीद के डाला ना सर आपने, क्या सारा कैश में खरीदते हो क्या? बोले नहीं सर क्रेडिट में। तो क्रेडिट में खरीदते हो तो जितने दिन की क्रेडिट मिलती है वो तो आपकी WORKING CAPITAL REQUIREMENT को कम करेगी, करेगी कम, तो वो माइनस कर दो सर।
मतलब एक प्रोडक्शन प्रोसेस जब हो रहा है तब और कुछ नहीं होगा।
नहीं, इसी तरह से एस्टिमेशन पॉसिबल है कि वंस एक प्रोडक्शन प्रोसेस चल रहा है, देखो ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है, but once one cycle starts तो हम बैच कॉस्ट बैच सिस्टम पढ़ा हम, हम वैसे ही चल रहे हैं कि यार एक बार में मैं दस हजार का बैच बनाना शुरू करता हूं, बिक जाती है तो दूसरा बैच शुरू करता हूं। उसी तरह से असेसमेंट कर सकते हैं। कंटिन्यूअस प्रोसेस में तो असेसमेंट नहीं कर पाएँगे कि पैसा लेके आया, प्रोडक्शन शुरू किया, लेबर दी, एक्सपेंसेस किए, फिनिश गुड्स बन गई, बिक गया, डेटर से पैसा आया, क्रेडिटर का पैसा चुकाया। Now I am again standing on the gate with some cash in my hand, the same amount of cash plus something extra that I was standing at the start of the first process. आज मैं वापस गेट पे उसी कैश के साथ खड़ा हूं जिस कैश के साथ मैं पहले साइकिल के पहले खड़ा था। यहां पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा और आ गया हूं। अब मैं दूसरा साइकिल शुरू करूं, फिर रॉ मटेरियल खरीदूंगा उधार पे, थोड़ा बहुत, थोड़ा कैश में, प्रोसेस चले,
क्रेडिट पीरियड भी सेम मतलब।
सब कुछ से। Got it? तो ये आ गया ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड। आर निकाल लो, डब्ल्यू निकाल लो, एफ निकाल लो, डी निकाल लो, ऐड कर दो और माइनस सी। साइकिल के बस साइकिल को विजुलाइज कर लो, मिल गया आंसर। रॉ मटेरियल में कितना टाइम पड़ा रहता है, डब्ल्यूआईपी में कितना, फिनिश गुड्स में कितना देर, डेटर में कितना देर टाइम लगता है, ये मेरा साइकिल का टाइम हो गया। और फिर मैं क्रेडिटर को पेमेंट कर दूंगा तो मेरा कैश बचेगा माइनस सी। तो सर ये आर क्या, आर क्या है? रॉ मटेरियल का स्टोरेज पीरियड। कितने टाइम तक रॉ मटेरियल स्टोर रूम में रहता है on an average? Raw material storage period बताओ कितने टाइम तक raw material store room, store room में रहता है, कितने दिन का रॉ मटेरियल स्टोर रूम में रखते हो? तो सर चेक कर लो एवरेज स्टॉक कितना है आपका किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे, और पर डे कंजम्पशन कितना है रॉ मटेरियल का। सर ऑन एन एवरेज पचास हजार का स्टॉक रहता है मेरे पास और डेली पांच हजार का स्टॉक प्रोडक्शन में जाता है। तो किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे कितने दिन का स्टॉक पड़ा है?
On an average, exact तो निकाल ही नहीं सकते, तो ऑन एन एवरेज कितना स्टॉक आपके गोडाउन में है? किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे गए, किसी पीरियड को लिया, पीरियड में चेक किया, स्टार्ट में कितना था, एंड में कितना था, एवरेज कितना स्टॉक था मेरे गोडाउन में, किसका से एवरेज स्टॉक मेरे गोडाउन में फिफ्टी थाउजेंड का था। और फिर चेक किया कि डेली बेसिस पे कंज्यूम कितना होता है, तो सर डेली बेसिस पे फाइव थाउजेंड का कंज्यूम होता है, डेली पांच हजार का कंज्यूम होता है, गोडाउन में पचास हजार का माल पड़ा है। कितने दिन का माल पड़ा है? दस दिन का। मतलब हर बार आपके गोडाउन में कितने दिन का स्टॉक पड़ा रहता है? दस दिन का। रॉ मटेरियल स्टोरेज पीरियड दस दिन है sir. Every time our godown holds stock of ten days. Ideal हो गया, ब्लॉक है, ब्लॉक जो प्रोसेस में चला गया उसकी बात नहीं कर रहे, गोडाउन में हमेशा कितना रहता है? Raw material storage period R पूरा लिखिएगा, raw material storage period, average stock of raw material और average consumption per day, your raw mat-, raw material storage period will be there. अब आप बड़े आराम से जब कॉन्सेप्ट क्लिक हो गया तो सारी कैलकुलेशंस बता पाओगे। हमें कन्वर्जन निकालना है, तो कन्वर्जन मतलब वर्क इन प्रोसेस का पीरियड, तो यहां क्या लें, average stock of WIP, average stock of WIP, WIP में कितना स्टॉक है on an average, work in process में कितना पड़ा है माल ऑन एन एवरेज, स्टार्ट में कितना था, एंड में कितना था, एवरेज। लेकिन जो वर्क इन प्रोसेस में माल पड़ा होता है उसमें सिर्फ रॉ मटेरियल होता है क्या? जो डब्ल्यूआईपी में आपके पास स्टॉक पड़ा है उसमें सिर्फ रॉ मटेरियल की कॉस्ट लगी होती है क्या? नहीं, खर्चा भी लग चुका होता है, वेजेस भी जा चुकी होती है, प्रोडक्शन ओवरहेड भी खर्च हो चुके होते हैं। तो divided by average cost of production per day.
Cost of production का मतलब raw material plus wages plus manufacturing overhead. Raw material लग गया, प्रोडक्शन के लिए वेजेस लग गई और मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड लग गए। चलो F, average stock of finish goods, godown में कितना ऑन एन एवरेज स्टॉक रहता है और जो गोडाउन में स्टॉक रहता है वो कितने दिन का है। तो गोडाउन में जो स्टॉक पड़ा है उसमें क्या-क्या खर्च हो चुका है। रॉ मटेरियल भी लग गया, वेजेस भी लग गई, प्रोडक्शन ओवरहेड भी लग गए, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड ना, यहां थोड़ा सा इन्होंने एक अजम्पशन डाला है, बाद में समझेंगे, पहले फॉर्मूला लिख लेता हूं। यहां आएगा average cost of goods sold per day, average cost of goods sold per day. D, debtors collection period, average receivable divided by average credit sales per day. Average receivables divided by average credit sales per day. Total debtor कितने और पर डे की सेल कितनी है, तो पता चल जाएगा कितने दिन में कलेक्शन आता है। मेरी रोज की सेल, रोज की क्रेडिट सेल हजार रुपए की होती है और दस हजार के डेटर है मेरे, कितने दिन में पेमेंट आएगा? आ रहा है दस दिन, ऑन एन एवरेज दस दिन। सी, क्रेडिट पीरियड या creditors payment period, average payables divided by average credit purchase per day.
एक काम करते हैं, सारी टर्मिनोलॉजीज कहीं कोई एवरेज स्टॉक में तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, average W I P, average finish goods, cost of production, cost of goods sold, ये क्या है? तो मैं एक आपको स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बना देता हूं, वो समझाता हूं, उससे सारे टर्मिनोलॉजीज, सारे स्टेजेस क्लियर हो जाएंगे अपने आप में। तो first of all we will start with raw material. तो opening stock of raw material plus purchases minus closing stock of, यहां आपको मिल जाएगा कंजम्पशन ऑफ। अब कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल जो आपके पास आया उसे नंबर ऑफ डेज से डिवाइड कर दोगे तो कंजम्पशन पर डे आ जाएगा। यहां टोटल कंजम्पशन आया, हमें वहां क्या चाहिए? कंजम्पशन पर डे। तो हम इसको डिवाइड करेंगे 365 से, तो पर डे का कंजम्पशन आ जाएगा। Add wages, add manufacturing overheads, add opening stock of WIP less closing stock of WIP. यह आ गई आपकी cost of production. Add opening stock of finished goods less closing stock of finished goods, ये आपकी आ गई cost of goods sold. Costing जो पढ़ के आया है वो इससे रिलेट ना करे, क्योंकि कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर ये cost of goods sold, even ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ऐसे नहीं आता है। वहां पे ये जो आता है उसे वर्क्स कॉस्ट बोला जाता है, फिर उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड ऐड करके वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बनती है। बट यहां फाइनेंस पॉइंट ऑफ व्यू से administrative overhead and selling overheads को, administrative expenses and selling expenses को कॉस्ट का पार्ट, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या कॉस्ट ऑफ सेल्स का पार्ट नहीं माना जाता, क्योंकि फाइनेंस करते वक्त बैंक आपको प्रॉफिट का फाइनेंस भी नहीं देगी और ना ही एडमिनिस्ट्रेशन और सेलिंग का फाइनेंस देने की सोचती है, इसलिए उसे अलग कर लेते हैं। वो चॉइस पे है, वो बाय चॉइस है, ये बाय फोर्स है। प्रोडक्शन करना है तो ये खर्चे तो कंपल्शन है। सेलिंग एक्सपेंसेस माल बेचने के लिए होता है, खरीद बनाने के लिए नहीं। अब इसमें ऐड कर देंगे लास्ट में administrative overhead, administrative expenses, selling and distribution expenses. और अगेन जो मैंने लाइन बोली ना कि एडमिनिस्ट्रेटिव और सेलिंग एक्सपेंसेस के लिए फाइनेंस नहीं मिलेगा ना, अगेन रिजिड नहीं है, चॉइस बैंक की पॉलिसी पे डिपेंड करता है। मेरा बोलने का मतलब है कि आ, मैं डेटर के लिए फाइनेंस मांगने जा रहा हूं, समझना, मैं डेटर के लिए फाइनेंस मांग, सर मेरे 50 लाख के डेटर रहते हैं, वहां मेरा पैसा फंसता है, मुझे WORKING CAPITAL FINANCE दे दो। भाई रुकना, डेटर में 50 लाख के डेटर है तो क्या 50 लाख फंसा है क्या तुम्हारा? डेटर 50 लाख के हैं तो क्या तुम्हारा 50 लाख फंसा है क्या वहां पे? जेब का कितना फंसा है? सर जेब का तो 40 ही है। क्यों? 10 लाख तो प्रॉफिट है। तो फाइनेंस किसके लिए मांग रहे हो? 40 लाख के लिए मांगो ना, जो तुमने जेब से लगाया है। 10 लाख तो ऊपर से कमा रहे हो, जो कमाने के लिए आ रहा है उसके लिए फाइनेंस कैसे मांग रहे हो? सर 10 लाख कमाऊंगा उस पर 3 लाख टैक्स देना पड़ेगा, 3 लाख का फाइनेंस। मजाक कर रहे हो, टैक्स देने के लिए फाइनेंस? टैक्स तो कमाई में से दोगे ना। तो जब कोई फाइनेंस लेने आ रहा है तो मैं फाइनेंस देने से पहले ये सारे एनालिसिस करूंगा, जो लास्ट वाला यूनिट है हमारा WORKING CAPITAL FINANCE, वहां जाके इस पे बात करेंगे। ऐसे नहीं मिलता फाइनेंस। ये आ गई आपकी टोटल ऑपरेटिंग कॉस्ट। अब आपको इस स्टेटमेंट में वो सारी इंफॉर्मेशन मिल गई जो आपको ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड निकालने के लिए चाहिए। सबसे पहले हमें चाहिए consumption, cost of production, cost of goods sales sold. मिल गया ऐसे क्रेडिट सेल क्रेडिट परचेज आपको इन्फॉर्म्ड होगी, और फिर ऑपरेटिंग कॉस्ट। और one more thing sir, opening closing stock दिया हुआ नहीं, तो opening is equal to closing, तो इस फॉर्मेट में से ओपनिंग क्लोजिंग दोनों ही उड़ा दो, जब दोनों ही सेम है तो।
So this is our first method of calculation of or estimation of working capital operating cycle period method. इस मेथड पे exam में क्वेश्चन आने के चांसेस 10% है, मतलब 10 में से एक बार क्वेश्चन आता है। बहुत आसान है ना, इसमें पूछ करना क्या है, इसमें तो कुछ है ही नहीं करने लायक, दिमाग तो कहीं लग ही नहीं रहा है। धीरे धीरे एक एक step by step cost add करते चलो और फॉर्मूले में से पीरियड निकालते चलो। क्या? हाँ, दो पार्ट है, ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड मेथड, इसका चांसेस मैंने कम बोला, लेकिन सेकंड मेथड का 10 मार्क्स का क्वेश्चन। चलिए, तो ये सब कुछ आपने नोट कर लिया, ये आपका ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड मेथड, सारी कैलकुलेशन सामने है। नेक्स्ट क्लास इसके कुछ क्वेश्चंस और उसके बाद मेन इंपॉर्टेंट मेथड पे भी बात शुरू करेंगे। तो अभी के लिए अगेन उतना ही काफी है, कल मिलते हैं, बाय, थैंक यू।